दोस्तों, सबसे पहले आप डेमो देखिए कि मैंने इस यूज़र फॉर्म में किया क्या है। तो इसके लिए मैं रन करता हूँ। रन करते हैं तो देखिए यहाँ पे क्या क्या दिखाई दे रहा है आपको। मैंने एक लेबल बॉक्स लिया है जिसमें मैंने लिखा है प्लीज़ Enter your name, एक टेक्स्ट बॉक्स लिया है, एक बटन लिया है। बस सिंपल तीन चीज़ लिया है, एक लेबल बॉक्स, एक टेक्स्ट बॉक्स और एक कमांड बटन, तीन ही चीज़ लिया है। और जब मैं रन कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे कर्सर मेरा जो है यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है, मतलब कि अलग से मुझे यहाँ क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है कि जब भी आप टेक्स्ट इंटर किए तो आपको क्लिक करने की ज़रूरत है। मैंने ये सेट करके रखा है कि बाय डिफ़ॉल्ट वो जब भी लोड हो वहीं पे ब्लिंक करते रहे कर्सर। ठीक है, अगर मैं ऐसे ही सबमिट करता हूँ बिना टेक्स्ट इनपुट किए तो क्या करता है देखिए, प्लीज़ Enter your name, यहाँ पे आपको मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा कि आप ब्लैंक इंटर नहीं कर सकते, आपको कुछ ना कुछ इंटर करना पड़ेगा। उसके बाद मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। अगर टेक्स्ट लिखा हुआ रहता तो बाय डिफ़ॉल्ट ये ब्लैंक हो जाता। जैसे देखिए मैं लिखता हूँ S A N J A Y, मैं अपना नाम देता हूँ और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करता हूँ तो देखिए मैसेज क्या डिस्प्ले होगा, हेलो संजय। मीन्स जो भी नाम आप इनपुट कीजिएगा उसके आगे हेलो अपने आप ऐड कर। तो देखिए मैंने एक छोटा सा प्रोग्राम बनाया है जिसमें क्या कर रहा है कि जो भी टेक्स्ट आप इनपुट कर रहे हैं टेक्स्ट बॉक्स में उसके आगे एक टेक्स्ट ऐड कर रहा है जो कि हेलो है। तो आप जो भी इनपुट कीजिएगा उसके साथ हेलो ऑटोमेटिक ऐड होके आएगा। और जैसे मैं ओके पे क्लिक करूँगा तो क्या करेगा, टेक्स्ट बॉक्स क्लियर कर देगा। देखिए क्लियर हो गया। चलिए और एक बार करके दिखाते हैं, Feedback Education, और सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। तो देखिए क्या करता है, Hello Feedback Education. और जब मैं इसको ओके पे क्लिक करूँगा तो क्या करेगा, टेक्स्ट बॉक्स को क्लियर कर देगा। देखिए क्लियर हो गया। और साथ ही मैंने क्या किया, कैप्शन ऊपर में जो लिखा हुआ है, जो नाम लिखा हुआ है इस फॉर्म का, उसको मैंने टेस्ट रखा है। तो मैंने बहुत सिंपल सा एक फॉर्म डिजाइन किया है। अगर आपको सीखना है कि कैसे किया जाता है तो मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिए। अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मैं आपको शुरू से बताता हूँ कि मैंने ये फॉर्म कैसे बनाया है, कैसे डिजाइन किया है। तो इसको क्लोज़ कर देते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक्सेल ओपन करते हैं। तो विंडोज़ की प्लस आर प्रेस करेंगे और यहाँ टाइप करेंगे E X C E L Excel और इंटर की प्रेस करेंगे। तो देखिए मेरा एक्सेल खुल गया। एक ब्लैंक सीट ले लेते हैं। एक्सेल खुलने के बाद आपको क्या करना है, एक शॉर्टकट की दबाना है जो कि अल्ट प्लस एफ इलेवन है। या तो आप Developer Tab से जा सकते हैं, Developer Tab आपके पास होगा। Developer Tab कैसे एनेबल करते हैं इसके लिए मैंने पिछला वीडियो बना रखा है, आप वहां जाके देख सकते हैं या आई बटन पे मैं आपको लिंक दे दूंगा। Developer Tab पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे मिलेगा आपको विजुअल बेसिक, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको एक यूजर फॉर्म लेना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, इंसर्ट से हम लोग एक यूजर फॉर्म ले लेते हैं।
यूजर फॉर्म ले लिए। चलिए मैं आपको इसको इधर कर लेता हूँ जिससे कि आपको प्रॉपर दिखाई दे। इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैंने क्या किया था, कैप्शन को चेंज किया था। कैप्शन को चेंज करने के लिए आपको प्रॉपर्टीज़ वाले विंडो में जाना पड़ेगा जो कि यहाँ पे है। तो देखिए यहाँ पे कैप्शन लिखा हुआ है और यहाँ पे यूजर फॉर्म वन लिखा हुआ था। आप इस पर क्लिक कीजिए और इसको रिमूव करके यहाँ पे लिख दीजिए टेस्ट। ठीक है, तो देखिए मेरा कैप्शन चेंज हो गया। उसके बाद मुझे क्या लेना है, एक लेबल बॉक्स लेना है। तो मैं लेबल ले लेता हूँ यहाँ से और यहाँ पे मैं इनपुट करता हूँ टेक्स्ट, जो कि क्या था, Please Enter your name. ठीक है, मैंने इतना सा टाइप कर दिया। आप चाहे तो इसका टेक्स्ट साइज बड़ा कर सकते हैं। अगर बड़ा करना है तो यहाँ पे देखिए फॉन्ट वाला ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे चले जाइएगा, यहाँ से थोड़ा बड़ा कर दीजिए आप इसको, जैसे फोर्टीन कर देते हैं। ठीक है, जिससे आपको विजिबल क्लियर हो। ठीक है, इतना सा कर दिए। उसके बाद मुझे लेना है एक टेक्स्ट बॉक्स, तो टेक्स्ट बॉक्स भी ले लेते हैं। टेक्स्ट बॉक्स ले लिए, इसका भी टेक्स्ट साइज थोड़ा बड़ा कर देते हैं, जितना था फोर्टीन कर देते हैं। ओके, उसके बाद एक बटन लेना है जो कि कमांड बटन के नाम से जानते हैं हम लोग, और यहाँ पे बना देते हैं। इसका भी हम लोग क्या करते हैं, कैप्शन चेंज कर देते हैं। इसको हम लोग सबमिट नाम रख देते हैं। इसका भी साइज थोड़ा बड़ा कर देते हैं, जो कि सब फोर्टीन है तो इसको भी फोर्टीन कर देते हैं। इतना सा हो गया। उसके बाद मुझे क्या करना है कि ऑन लोड, जब भी मैं इसको लोड करूँ तो मेरा कर्सर कहाँ दिखाई दे, जैसे मैं अभी इसको रन करके दिखाता हूँ। तो रन करते हैं तो क्या होता है, बाय डिफ़ॉल्ट अभी कर्सर यहीं दिखाई दे रहा है, पर बाय द वे कभी-कभी ऐसा होता है कि नहीं आता है। तो उसके लिए मुझे क्या करना है कि जब भी मैं लोड करूँ तो वो कर्सर वहीं पे ब्लिंक होते रहे। इसके लिए मैं क्लोज़ करता हूँ और यहाँ पे क्या करते हैं, एक कोड लिखते हैं। तो मेरा इस बॉक्स का क्या नाम है, TextBox1।
तो कर्सर ब्लिंक यहीं पे करते रहे, उसके लिए मुझे क्या करना है, एक छोटा सा कोड लिखना है। उसके लिए आप क्या कीजिए, इस फॉर्म पे कहीं पर भी क्लिक कर दीजिए, ब्लैंक जहाँ पे फॉर्म दिखाई दे रहा है वहाँ पे क्लिक कर दीजिए, डबल क्लिक कर दीजिए, ये खुल गया। उसके बाद क्या कीजिए, यहाँ से देखिए ऑप्शन खुल जाता है, यहाँ पे क्लिक करके ऑप्शन है, आप यहाँ जाइए और यहाँ पे इनिशियलाइज होगा एक ऑप्शन। इनिशियलाइज मतलब क्या हुआ कि जब भी आपका फॉर्म इनिशियलाइज किया जाएगा, मतलब स्टार्ट किया जाएगा, तो कहाँ पे रहेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे TextBox1.SetFocus, ठीक है। बस ये छोटा सा कोड लिखना है आपको। अब इसको सेव कर सकते हैं और जब भी इसको सेव करना चाहते हैं तो आप इसको क्या कीजिए, मान लीजिए इसको मैं डेमो के नाम से सेव करता हूँ और आपको सेव एज टाइप में जाना है और यहाँ पे क्या सेव करना है, एक्सेल माइक्रो एनेबल्ड वर्कबुक। अब हमेशा इसी पे सेव कीजिए और सेव पे क्लिक कर दीजिए। तो देखिए मैं आपको रन करके दिखा देता हूँ। जब भी आप यहाँ रन कीजिएगा तो आपका कर्सर जो है यहीं पे रहेगा। ठीक रहा पहला चीज़। दूसरा हम लोग क्या करते हैं, अब Submit Button का कोड लिखते हैं कि जब भी मैं टेक्स्ट बॉक्स में कुछ भी इनपुट करूं या ना इनपुट करूं तो क्या हो। Submit Button पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे message box hello plus text box one dot value. इस लाइन का मतलब क्या हुआ कि जो भी हम लोग टेक्स्ट बॉक्स में इनपुट करेंगे उसके आगे हेलो ऐड कर दें। तो चलिए हम लोग रन करके भी देख लेते हैं। रन करते हैं और यहाँ पे हम लोग कुछ भी टाइप करते हैं, जैसे कि S A N J A Y, और सबमिट में क्लिक करते हैं। तो देखिए हेलो संजय, पर देखिए बीच में स्पेस नहीं है, दोनों के बीच में स्पेस नहीं है। तो स्पेस देने के लिए क्या करना होगा, इसको ओके कर दीजिए और इसको क्लोज कर दीजिए। फिर से चले जाइए आप अपने फॉर्म पे, Submit Button पे चले जाइए और यहाँ पे हेलो के बाद जो हम एक्सक्लेमेशन मार्क्स दिए हैं उसके बाद आप स्पेस दे दीजिए, एक स्पेस दे दीजिए, वो काफ़ी है। ठीक है, अब फिर से रन करके देखिए दोनों के बीच में स्पेस आ गया होगा। सबमिट पे क्लिक कर दीजिए तो देखिए हेलो संजय, बीच में स्पेस आ गया। चलिए ये हुआ इतना सा काम। इसके आगे आप क्या करते हैं कि टेक्स्ट को ऑटोमेटिक वो क्लियर कर दे, टेक्स्ट को क्लियर कर दे और जो कर्सर जो है बाय डिफ़ॉल्ट वहीं पे ब्लिंक करते रहे। जैसे कि देखिए अभी मैं अभी रन कर रहा हूँ तो यहाँ पे कर्सर नहीं आ रहा ऑटोमेटिक, इसके लिए मुझे क्लिक करना पड़ रहा है। तो उसके लिए क्या करना होगा, इसको क्लोज कर देते हैं और यहाँ पे फिर से जाते हैं सबमिट वाले बटन पे और यहाँ पे लिखते हैं Text box one dot text equal to blank, इतना कर देते हैं। और फिर से लिखते हैं TextBox1.SetFocus, ये दो छोटा सा लाइन लिख देते हैं। ये मैसेज डिस्प्ले करने के बाद क्या करेगा कि TextBox1 जो है टेक्स्ट को क्लियर कर देगा। और जो सेट फोकस का मतलब होता है कि वहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट वो जो डिस्प्ले नहीं हो रहा था कर्सर मेरा, वो बाय डिफ़ॉल्ट वहाँ पे डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। चलिए इसको रन करके देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे कर्सर ब्लिंक हो रहा है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ संजय, हेलो संजय कर रहा है। और जब मैं इस पर ओके पे क्लिक करूँगा तो क्या करेगा कि पीछे का जो टेक्स्ट बॉक्स है उसमें जो टेक्स्ट लिखा वो क्लियर हो जाएगा और वहाँ पे कर्सर ब्लिंक होगा। देखिए हो रहा है, इतना सा काम हो गया। पर मैं अगर अभी भी यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो क्या होता है, देखिए यहाँ पे होगा क्या, ब्लैंक है, ब्लैंक भी ले लेगा, ठीक है, हेलो ब्लैंक कर देगा, देखिए हेलो ब्लैंक, ठीक है। तो ये तो गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए मैं एक कंडीशन लिखता हूँ, इसको क्लोज करते हैं और यहाँ पे एक कंडीशन लिख देते हैं। सबमिट वाले बटन पे ही जाते हैं, यहाँ पे एक कंडीशन लगा जाते हैं, if, if TextBox1.Text is equal to blank, then message box please enter your name, ठीक है। उसके बाद बहुत सारा कंडीशन होता है, vbCritical कर देते हैं, ठीक है, इतना दे देते हैं। और यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स को भी क्लियर कर देते हैं, टेक्स्ट बॉक्स को फोकस कर देते हैं कि वहीं पे वो फोकस करे। TextBox1.SetFocus, बाकी बात को हम Else में डाल देते हैं, Else, और यहाँ पे लिख देते हैं End If, ठीक है। बस इतना ही साहब कंडीशन है। उसके बाद देखिए अब रन करके देख लेते हैं। रन करते हैं, संजय, सबमिट करते हैं, हेलो संजय बोल रहा है। जब ओके पे क्लिक करेंगे तो वो क्लियर हो जाएगा। और अगर ऐसे ही ब्लैंक रहेगा, कुछ भी टेक्स्ट इनपुट नहीं करते हैं और सबमिट पे क्लिक करते हैं तो क्या करेगा, वो मैसेज डिस्प्ले कर देगा कि please enter your name, means ऐसे ही इनपुट नहीं करने देगा। और फिर से वो देखिए जब ओके किए तो फिर से वहीं पे चला गया। तो इससे क्या हुआ कि मेरा काम आसान हो गया, बार बार मुझे माउस का मदद लेना नहीं पड़ेगा, बार बार वहाँ पे क्लिक नहीं करना पड़ेगा। तो बताइए दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो। अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।